जब बात हिमाली की आती है तो मान सरोवर, कैलास, अमर्नात, आदी पवित्र अस्थानों की याद आ जाती है। इसके अलावा भी हिमाले में कई ऐसे अस्थान हैं जो अपने रहस्यों के लिए दुनिया भर में परसीद हैं। आज तक विज्यान हिमाले के कई रहस्यों से परदा उठाने में सफल नहीं हो सका है। कई बार वज्यानिक इन में से कई जगहों पर पहुंचने की कोर्सिस की है, फिर भी सफलता हाथ नहीं लगी है। अगर आप भी इन जगहों से वाकिफ नहीं हैं तो आए हिमाले की इन रहस्य मई जगहों के बारे में विस्तार से जानते हैं। तो शुरू करते हैं नमबर वन ग्यान गंज अधूनिक समय में ग्यान गंज तीबत में कैलास परवत और मान सरुवर जहिल की निकट इस्तित हैं। धार्मिक मान्यता के अनुसार इस जगह पर एक आश्रम हैं। कहा जाता ही कि इस आश्रम का निर्मान खुद विश्व कर्मा जी ने की थी। जनकारों की माने तो यह दुनिया में सबसे उचा परवत हैं। और आज तक इस परवत के सिखर पर कोई पहुच नहीं पाया है। इसकी पूजा करते हैं वहीं तिबती लोग उचे पहार को भगवान मानते हैं। इसलिए भी लोगों को गंखर पुन्सुम की चोटी पर जाने की अनुमती नहीं है। 3. कुंग का लादर्रा हिमाले की गोद में बसा कुंग का लादर्रा लदाख में इस्ति थे। इस जगह पर जाना वेहद ही मुश्किल हैं क्योंकि यह दर्रा वर्व से ढकी हुई है। 1962 में भारत-चीन यूद के बाद एक सहमती बनी। इस सहमती के तहट दोनों देश के सैनिक इस जगह पर मार्च नहीं कर सकते हैं। बलकि दूर से ही इसकी निगरानी कर सकते हैं। तभी से यह जगह विरान है। यहां के अस्थानिय लोगों का कहना है कि यहां पर अक्षर उरन तसकरी देखने को मिलता है। गोर तपस्या की थी यहां का रहसे यहां का लोकेशन है इस यूग में भी यहां पर जाने के लिए बिल्कुल खड़ी चड़ाई है जो की बहुत ही मुश्किल है नमबर फाइफ हिमाले की वादियों में रहने वाले लोगों की कभी भी दमा, टीवी, गठिया, चर्म रोग, अस्थी रोग, नेत्र रोग, इत्यादी जैसी बिमारी नहीं होती हिमाले छेतर के राजिय जमू कस्मेर, सिक्कीम, हिमाचल, उत्राखंड, असम, अरुनाचल, इत्यादी, छेतरों के लोगों का स्वास्ते अन्य प्रांतों की अपेक्छा बेहतर होता है दीबद के लोग निरोगी रहकर कम से कम सब वर्स तक जीवित रहते हैं तोगाईज हिमाले अपने अनूठी जलवायू और भुगोल के कारण हिमाले जानवरों के दुबलव परजातियों का घर हैं हीमानव तेंडूए जंगली बकरिया, तीवती भेर, कस्तूरी मिरीग और पहारी बकरियों को पहारों के पीछा करते, कुर्ते और छलांग लगाते देख सकते हैं आप तोगाईज कभी आपने हिमाले को पास से देखा है? कमेंट कर जरूर बता हैं